Hello everyone, hi, good morning. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आपका जो फेस्टिव वीक है वो बहुत अच्छा जा रहा होगा। जिन लोगों ने भी मोस्ट प्रॉब्ली काफ़ी लोगों ने दिवाली जो तिथि के हिसाब से पड़ी थी वो बारह तारीख की पड़ी थी और सबने बारह को ही दिवाली सेलिब्रेट की है, है ना। तो कैसी रही आपकी दिवाली वो भी आप कमेंट में बता सकते हैं। और मैं जानती हूँ ये फेस्टिव वीक है, दस तारीख से ही एक फेस्टिव वाइब स्टार्ट हो गई थी, ठीक है, उससे पहले से भी हो गई थी। तो अब ये जो पूरा हफ्ता रहेगा तेरह तारीख से, that is आज से लेके, ठीक है, सत्रह अठारह तक जो भी डेट रहेगी फ्राइडे तक, उस इस हफ्ते में हम थोड़ा फेस्टिव मोड में होंगे, है ना। इतना पढ़ाई में नहीं मन लगता जब फेस्टिवल आते हैं। तो इस हफ्ते के लिए what we will do, हम जल्दी से लाइक ज़्यादा डिटेल में चीज़ों को बिल्कुल इन डेप्थ डिटेल में ना कवर करते हुए हम सब कुछ लेके चलेंगे, छोड़ेंगे कुछ नहीं, डिस्कस सब करेंगे बट जल्दी जल्दी चीज़ें डिस्कस करेंगे, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे बट थोड़ी सी स्पीड में करेंगे ताकि आप सब जो वीडियो देख रहे हैं वो वीडियो देखते रहें, ठीक है। बट ड्यूरेशन कम होगी तो आपका भी अब त्योहारों के या जो वीक चल रहा है, ये जो मौसम चल रहा है, उसमें पढ़ने का मन भी आपको लगेगा कि ठीक है दस पंद्रह मिनट की वीडियो है, देख लेते हैं, है ना। तो आओ बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हुए, बिना समय गवाए क्वेश्चन से ही स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? पहला क्वेश्चन पूछ रहा है ऑब्जेक्टिव। किसका ऑब्जेक्टिव? टास्क फोर्स जो फॉर्म की गई है I R D I A के द्वारा। जो चेयरमैन है इसके, उनका नाम है जे मीना कुमारी, ठीक है। जे मीना कुमारी चेयरमैन है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं I R D A I में, ठीक है। तो I R D I A ने बेसिकली एक टास्क फोर्स का गठन किया है, ठीक है, जिसके चेयरमैन बनाया गया है जे मीना कुमारी जी को, ठीक है, नवंबर में ही। तो उसका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है, वो टास्क फोर्स क्यों बनाई गई है, क्वेश्चन ये है। तो ये टास्क फोर्स जो बनाया गया है ना अभी नवंबर में, ये बेसिकली जो बैंक इंश्योरेंस है, ठीक है, बैंक इंश्योरेंस के नॉर्म्स को रिव्यू करने के लिए, उनको चेक करने के लिए, ठीक है, उसमें जो भी चेंजेस हैं, ठीक है, वो देखने के लिए, या जो भी इवैल्यूएशन है वो एक तरह से चेक करने के लिए, रिव्यू करने के लिए बैंक इंश्योरेंस के नॉर्म्स को ये टास्क फोर्स बनाया गया है। Insurance regulatory and development authority of India ने जो एग्जिस्टिंग फ्रेमवर्क है ना, बेसिकली बैंक इंश्योरेंस का एग्जिस्टिंग फ्रेमवर्क है, उसको रिव्यू करने के लिए, और ताकि जो एफिशिएंसी है वो इम्प्रूव हो सके, ठीक, और कंप्लेंट्स या जो फोर्स्ड सेलिंग होती है उस पर एक तरह से ज़्यादा और अच्छे तरीके से रोक लगाई जा सके। ये कमेटी बेसिकली सजेस्ट करेगी regulatory stipulation on the market conduct requirement of bank insurance partner amidst raising the complaint of mis selling या फिर फोर्स सेलिंग जो हम बोलते हैं कि ज़बरदस्ती इंश्योरेंस खरीदवा देना, वो वाली बात, ठीक है। कमेटी स्टडी करेगी इफेक्टिवनेस किसकी, एग्जिस्टिंग जो मॉडल है बैंक इंश्योरेंस का मॉडल है उसकी इफेक्टिवनेस को चेक करेगी और क्या तरीकों से हम इम्प्रूव कर सकते हैं उसके बारे में भी बात होगी। ये टास्क फोर्स इम्प्रूवमेंट के तरीकों पे भी बात करेगी कि ऐसे ऐसे इम्प्रूवमेंट की जा सकती है। कमेटी बेसिकली, अ, दो, अ, महीने का जो इनको टाइम मिला है, ठीक है, दो मंथ का टाइम मिला है, उसमें दैट इज आप कह सकते हैं इकतीस दिसंबर तक जो है ये कमेटी जो है अपनी रिपोर्ट, अपना, अ, जो रिकमेंडेशन है वो सबमिट कर देगी। आईआरडीआईए की बात करें, हैदराबाद में हेडक्वार्टर है, चेयरमैन है देबाशीष पांडा, ठीक। आगे चलते हैं, देखो कवर सब किया, ठीक है, बट थोड़ा सा लाइक one point one x speed थोड़ी सी बोलने में बढ़ा दी है ना। चलो आगे देखते हैं। World economy is expected to slow down. देखो ये रिपोर्ट आई है बेसिकली अभी वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक जो आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो रिलीज करता है, world economic outlook navigating global divergence report आई है। इसके अनुसार क्या है, जो दो हज़ार बाईस है ना, उसमें जो हमारी वर्ल्ड इकोनॉमी थी वो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट थी, ठीक है, और अब स्लो डाउन होने की बात हो रही है इस रिपोर्ट के अनुसार तेईस और चौबीस में पूछा है, तो तेईस में ये, अ, गिर के तीन परसेंट का अनुमान है और तेईस से फिर चौबीस में दो परसेंट नौ, ये सबसे कम एक तरह से दर्ज, अ, होने वाला परसेंटेज है कि इतना कम तो कभी नहीं हुआ डेकेड्स में, ठीक है, ये सबसे कम रेट है, ठीक है। तो ये सी आंसर है इसका, जैसा आपने देखा, नहीं सॉरी बी आंसर है जैसा आपने देखा, ठीक है। तो एवरेज भी जो रिकॉर्ड की गई है ना वो थ्री पॉइंट एट रिकॉर्ड की गई है दो हज़ार से दो हज़ार उन्नीस तक। ग्लोबल इन्फ्लेशन बढ़ेगी, ठीक है, वो sorry is expected to decrease, कहाँ से, जैसे एट पॉइंट सेवन थी दो हज़ार में, तो अब सिक्स पॉइंट नाइन हो जाएगी तेईस में, दो हज़ार बाईस में सिक्स पॉ-, अ, एट पॉइंट सेवन थी, तेईस में सिक्स पॉइंट नाइन एंड चौबीस में फाइव पॉइंट एट। ये रिपोर्ट सजेस्ट करती है इम्पोर्टेंस किसकी, मॉनेटरी पॉलिसी एक्शंस की, उसके फ्रेमवर्क की, ठीक है, उसकी इम्पोर्टेंस को सजेस्ट करती है ये रिपोर्ट। आईएमएफ की बात करें, वॉशिंगटन डीसी में इनका हेडक्वार्टर है, एमडी जो है क्रिस्टलिना जॉर्जिवा है, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अभी हाल ही में जो बीपीसीएल है, that is Bharat petroleum corporation है, और गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, दैट इज जीआईएल, जिसे गेल भी कहते हैं, ठीक है, इन्होंने साइन किया है कितने साल का कॉन्ट्रैक्ट और इसकी एस्टिमेटेड वैल्यू जो बनाई बताई जा रही है वो तिरसठ हजार करोड़ बताई जा रही है, ठीक है। एमओयू साइन हुआ है और इस एमओयू में बेसिकली जो वैल्यू है वो तिरसठ हजार करोड़ है। और ये तिरसठ हजार करोड़ किस चीज़ में इन्वेस्ट करेगा? ये तिरसठ हजार करोड़ से बेसिकली हेल्प होगी to supply propane to GAIL's propane dehydrogenation polypropylene project में, जो है उसार उसार और आ, उसार जो है वो महाराष्ट्र में है, ठीक है। कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। तो पंद्रह साल का ये बेसिकली एक कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, पंद्रह साल के लिए बेसिकली ये कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक, महाराष्ट्र में है उसार, तो बी तो करेक्ट आंसर हो गया। अब दोबारा से एक बार इस चीज को समझ लेते हैं। देखो जो हमारा बीपीसीएल है, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन है, उसने बेसिकली और जो हमारा गेल है, बीपीसीएल और गेल ने एक एक एमओयू कह सकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कह सकते हैं, एमओयू तो नहीं कह सकते, कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है बेसिकली पंद्रह साल के लिए, ठीक है। इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत इसका अमाउंट बता दिया, इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत क्या होगा, सप्लाई होगा प्रोपेन, किसको, गेल के प्रोपेन डिहाइड्रोजनेशन पॉलीप्रोपाइन प्रोजेक्ट को, जो कि उसार में है महाराष्ट्र में, ठीक है। अगर गेल के उसार पीडीएचपीपी प्रोजेक्ट की बात करें तो ये पहला ऐसा इंडिया का प्रोजेक्ट होगा, ठीक है। एंड इसका जो ऑपरेशंस, जो शुरुआत होगी ये प्रोजेक्ट की बेसिकली 2025 तक हो जाएगी, ठीक है। बीपीसीएल की अगर बात करें तो मुंबई में, महाराष्ट्र में इनका हेडक्वार्टर है, सीएमडी है जी कृष्णा कुमार। आगे चलते हैं, सोशल वर्कर हैं, ठीक है। बेसिकली अगर हम बात करें इस क्वेश्चन में, ठीक है, तो सोशल वर्कर हैं बस्तर छत्तीसगढ़, ठीक है, बस्तर छत्तीसगढ़ से एक सोशल वर्कर हैं जिन्होंने दूसरा रोहिणी नायर प्राइज जीता है for the outstanding contribution to rural development. उनका नाम बताना है, ठीक है, उनका नाम क्या है हमें ये बताना है। उनका नाम है दीनानाथ राजपूत। ये बेसिकली इंजीनियर और उसके बाद एक सोशल वर्कर बने हैं, ठीक है। इनका कंट्रीब्यूशन जो रहा है जो ट्राइबल विमेन है ना बस्तर छत्तीसगढ़ की, उनको उन बेसिकली ट्राइबल महिलाओं को बहुत हेल्प की है दीनानाथ राजपूत ने, ठीक है। उसके लिए इन्हें सेकंड, दूसरा, पहला जो रोहिणी पुरस्कार है, रोहिणी अय्यर पुरस्कार, सॉरी रोहिणी नायर जो प्राइज है वो 2022 में मिला था। दूसरा रोहिणी नायर प्राइज जो मिला है 2023 में दीनानाथ राजपूत को मिला है, ठीक है। अगर अवार्ड की बात करें तो ये नंद किशोर सिंह, अच्छा एन के सिंह के बारे में आपने सुना होगा, नंद किशोर के बारे में अगर नहीं भी सुना हो तो एन के सिंह कौन है? पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन हैं, ठीक है। यही वही फुल फॉर्म लाइक शॉर्ट में नाम हम बोलते हैं एन के सिंह, और फुल फॉर्म जो नाम, जो प्रॉपर नाम है उनका क्या है, नंद किशोर सिंह। नंद किशोर सिंह ने जो पंद्रहवें हमारा फाइनेंस कमीशन है उसके चेयरमैन है, उन्होंने यह अवार्ड प्रेजेंट किया था, ठीक है। जैसा मैंने बताया 6000 जो ट्राइबल महिलाएं हैं उनकी बस्तर में इन्होंने हेल्प की थी दीनानाथ राजपूत जी ने, ठीक है। नक्सलाइट एक्टिविटीज़ भी उनमें इन्वॉल्व थी, तो हर वे में हर तरीके से हेल्प की गई थी, ठीक है। भूमा गाड़ी महिला कृषक प्रोड्यूसर कंपनी लिमिटेड उन्होंने फाउंड की है 2018 में। और अगर हम बात करें कि ये जो रोहिणी नायर प्राइज़ है किसकी याद में दिया जाता है, ये दिया जाता है लेट इकोनॉमिस्ट और एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर रोहिणी नायर की याद में। इसमें एक ट्रॉफी होती है, एक साइटेशन होता है और कैश प्राइज होता है 10 लाख रुपए का। अगर 2022 की बात करें कि पहला रोहिणी नायर प्राइज किसको मिला, तो वो मिला था सिथरी चेम संगथम को, ठीक है, जिन्होंने बेसिकली तिगुनी कर दी थी इनकम, किसकी, फार्मर्स की, 1200 फार्मर्स की इनकम तिगुनी कर दी थी। जो ईस्टर्न नागालैंड में फार्मर्स थे ना, उनकी इनकम लाइक 3 गुना कर दी थी, तिगुनी कर दी थी, ठीक है। उसके लिए इन्हें पहला रोहिणी नायर प्राइज 2022 में मिला था, ठीक। I hope चीज़ें समझ में आ रही हैं। आगे देखते हैं, राजेंद्र मेनन, इन्हें रीअपॉइंट किया गया है chairman of armed force tribunal, ठीक है, 4 आ, साल के लिए, 4 इयर्स के लिए। इन्होंने former chief justice of high court, किस हाई कोर्ट के ये फॉर्मर चीफ जस्टिस रह चुके हैं बेसिकली। देखो राजेंद्र मेनन जैसा कि मेंशन है, उन्हें अभी रीअपॉइंट किया गया है as the chairman of AFT, that is armed force tribunal, ठीक है। ये जो दिल्ली हाई कोर्ट है ना, उसके चीफ जस्टिस रह चुके हैं 2018 से 19 के बीच में, 2018 से 19 में ये चीफ जस्टिस रह चुके हैं दिल्ली हाई कोर्ट के, ठीक है। उसके बाद 19 के बाद ये अपॉइंट हुए थे और अब ये 4 साल के लिए री अपॉइंट हुए हैं, ठीक है। जैसा मैंने बताया था अभी 4 साल के लिए हुए हैं टिल 6 जून 2027 और इनिशियली अपॉइंट हुए थे 19 में under armed force tribunal act 2007। अच्छा, आर्म्ड फोर्स ट्रिब्यूनल की अगर बात करें तो इनका जो प्रिंसिपल ब्रांच है वो भी नई दिल्ली में है, ठीक है। आगे देखते हैं वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस वीक कब मनाया गया? World tsunami awareness day, week नहीं day, world tsunami awareness day कब मनाया गया था? 5 नवंबर को मनाया गया था, मेंशन भी है देखो, ठीक है, 5 नवंबर को मनाया गया था। उसकी थीम पूछ रहा है क्या है, थीम थी इसकी fighting inequality, fighting inequality for a resilient future, ठीक है, fighting inequality for a resilient future. शायद ये क्वेश्चन मैंने कवर किया हुआ है बट I thought अगर नहीं किया होगा तो लेट्स कवर इट, ठीक है। तो आज के सेशन में ये ले लिया था, ठीक, चलो रिवाइज हो गया है ना, कवर किया भी हुआ है। तो fighting inequality for a resilient future theme है किसकी? वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे की, जो 5 नवंबर को मनाया जाता है, ठीक। आगे देखते हैं कौन सी ऐसी कंट्री है जो पहली बन गई है वर्ल्ड में to fully sterilise its entire stray dog population. Sterilise का मतलब बेसिकली रोगाणु मुक्त करना, ठीक है। यहाँ पे स्टेरलाइज का मतलब हो गया वैक्सीन, ठीक है। कौन सी ऐसी पहली कंट्री है जिसने जो मोहल्ले गलियों में जो डॉग्स होते हैं, कुत्ते होते हैं, उन्हें स्ट्रे डॉग्स बोलते हैं, ठीक है, स्ट्रीट पे जो होते हैं बेसिकली, ठीक है, उनको वैक्सीनेट कर दिया है प्रॉपरली, ठीक। अराउंड 1.5 लाख आप कह सकते हैं डॉग्स वैक्सीनेट हुए हैं। कहाँ पे वैक्सीनेट हुए हैं? भूटान में हुए हैं, डी करेक्ट आंसर है, ठीक है। और काफ़ी डॉग्स को 32,000 पेट डॉग्स जो थे उनकी माइक्रोचिपिंग भी की गई है, ठीक है। ये बेसिकली जो national dog population management and rabies control project है ना, उसके तहत ये कार्य किए गए जो 2009 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। उस प्रोजेक्ट में बेसिकली जो national dog population management and rabies control project है, इसमें एक बहुत बड़ी जीत के तौर पे ये आंकड़े हैं, है ना। 32,000 जो पेट डॉग्स हैं उनकी माइक्रोचिपिंग भी की गई है। ये बेसिकली प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंट हुआ है by global animal charity humane society international. Bhutan की बात करें, थिम्पू कैपिटल है, करेंसी है भूटानीज निगलत्रम और पीएम आप जानते हैं लोते शिंगे ठीक है, तो आज आई होप चीज़ें समझ आई हो, कहीं ऐसा नहीं लग रहा हो कि फटाफट जल्दी जल्दी कर दिया है ना, सारी चीज़ें समझ आई हो। कुछ नहीं समझ में आया यू कैन कमेंट, ऑब्वियसली आप कमेंट करके बता सकते हैं। So thank you for now, we will be meeting you in the next session.